नमस्कार, मैं अनुज तिवारी Pariksha Plus के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। एमसीक्यूज़ के इस सीरीज़ में आज जो हम कवर करने वाले हैं ये एंशिएंट हिस्ट्री है और एंशिएंट हिस्ट्री में बेसिकली art and culture और art and culture में भी जो हम देखने वाले हैं ये मूर्ति कला है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हम जो एमसीक्यूज़ आपको प्रोवाइड करने वाले हैं ये कंटिन्यू 30 दिनों तक हम आपको प्रोवाइड करेंगे और 30 दिनों में हम आपको 90 टॉपिक्स 90 वीडियोस प्रोवाइड करेंगे और उनमें आपको हर एक सब्जेक्ट टॉपिक वाइज मिलता रहेगा। आपने इससे पहले भी जो हमने कल एमसीक्यूज़ कवर किया था वो मंदिर स्थापत्य कला पे था। उम्मीद करता हूँ कि आप सबने उसको देखा भी होगा और अगर नहीं भी देखा है तो एक बार आप जा करके Pariksha Plus के यूट्यूब चैनल पे विजिट करेंगे, वहाँ पे पब्लिकली आपको मिल जाएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है ये एंशिएंट हिस्ट्री में ही मूर्ति कला पे हम चर्चा करने वाले हैं। सो आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, गंधार मूर्ति कला के विषय में सही विकल्प का चयन करें। पहला ऑप्शन है कि इसका जो विस्तार है गंधार मूर्ति कला का, गंधार तक्षशिला और पेशावर है। इसका जो विषय है वह धार्मिक एवं गैर धार्मिक दोनों है। साथ ही साथ में जो तीसरा ऑप्शन है, धार्मिक विषयों में ब्राह्मण, जैन एवं बौद्ध सभी को बराबर महत्व प्रदान किया गया है। और चौथा ऑप्शन कहता है कि गंधार में कुछ को हीन यानी परंपरा में के तहत विकसित किया गया है। ठीक है, अगर मैं गंधार मूर्ति कला की बात करूं तो गंधार मूर्ति कला में अगर मैं बात करूं तो आपको पता होगा कि जो गंधार मूर्ति कला है, अगर आप देखेंगे, सपोज that मान लीजिए ये भारत है, सॉरी, ठीक, ये भारत है, ये आपका वर्तमान भारत है। लेकिन अगर मैं पहले की भारत की बात करूं तो कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा, जो कि यहाँ से आपको पाकिस्तान और ये वाला हिस्सा आपको अफगानिस्तान नजर आएगा। ठीक, तो जो गंधार मूर्ति कला है उसका विकास ये वाला हिस्सा है भारत का। ठीक है, गंधार तक्षशिला और पेशावर, इस एरिया में गंधार मूर्ति कला का विकास किया गया, जो कि आपका पहला ऑप्शन सही है। ठीक, अगर मैं गंधार मूर्ति कला की बात करूं तो इसमें धार्मिक एवं गैर धार्मिक दोनों विषयों को शामिल किया गया, ये आपका गलत ऑप्शन है। ठीक, अगर मैं बात करूं गंधार मूर्ति कला की, तो गंधार मूर्ति कला का जो विषय है ये केवल बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगर मैं विषय की बात करूं तो विषय में केवल बौद्ध धर्म के तहत बुद्ध एवं बोधिसत्व को स्थान प्रदान किया गया है। ठीक है, सो दूसरा आपका गलत है। अगर मैं तीसरे ऑप्शन की बात करूं कि धार्मिक विषयों में ब्राह्मण, जैन एवं बौद्ध सभी को बराबर महत्व दिया गया है, तो ये भी गलत है। यहाँ पे सभी धर्मों को महत्व नहीं दिया गया है, केवल बौद्ध धर्म को ही दिया गया है, तो ये भी आपका गलत ऑप्शन है। अगर मैं डी की बात करूं तो बौद्ध गंधार मूर्ति कला में हीन यानी परंपरा के तहत विकसित किया गया है। देखिए, जब हम बौद्ध धर्म को कवर करेंगे, यानी आर्ट एंड कल्चर के बाद ये हमारा सेकंड आर्ट एंड कल्चर का, आपको कल एक आर्ट एंड कल्चर का और मिलेगा। तीन आर्ट एंड कल्चर में हम कोशिश करेंगे कि हमारा जो सेक्शन है वो कवर हो जाए। नेक्स्ट में जब हम बुद्ध और जैन को कवर करेंगे तो हीनयान और महायान दोनों प्रॉपर देखेंगे। लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि जो मूर्ति कला है या पूजा है वो हीनयानी परंपरा के तहत कभी नहीं विकसित हुआ है, वो महायान के तहत विकसित हुआ है। हीनयानी कभी भी बुद्ध को मानव के रूप में देखते थे, ना कि भगवान के रूप में। लेकिन जो महायानी थे वो भगवान बुद्ध को भगवान के रूप में समझते थे और उनकी मूर्ति बनाकर पूजा करना स्टार्ट की। तो जो हीनयानी परंपरा, ये आपका गलत है। हीनयानी कभी भी मूर्ति पूजक नहीं थे, ठीक है। अगर मैं मूर्ति पूजा की बात करूं तो महायानी थे जो मूर्ति पूजक थे, ये भी आपका ऑप्शन गलत है। मैं राइट ऑप्शन की बात करूं तो केवल आपका पहला ही ऑप्शन है जो कि सही है। अगर मैं गंधार कला की बात करूं कुछ और भी, तो गंधार कला में जो पहला है, यहाँ पे लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है, लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है, ठीक। अगर मैं और बात करूं तो भगवान बुद्ध की पहली प्रतिमा, भगवान बुद्ध की पहली प्रतिमा गंधार मूर्ति कला के तहत विकसित किया गया है, ठीक है। इसके साथ ही मैं बात करूं जो भगवान बुद्ध हैं, इन्हें यूनानी देवता के समान दिखाया गया है, ठीक है, दिखाया, इन्हें यूनानी देवता के समान दिखाया गया है। अगर मैं यहां पे बात करूं, यहां पे गैर धार्मिक तथा गैर धार्मिक के साथ ही साथ में अन्य धर्म को स्थान नहीं दिया गया है, ठीक है। ये थोड़ा आप समझिएगा। और अगर आपको पता हो कि महात्मा बुद्ध की 5 प्रतिमाएं बहुत ही बेहतर मानी जाती है, यूं कहूं 5 प्रकार की प्रतिमाओं का उल्लेख आपने पढ़ा ही होगा, जिसमें से एक है ध्यान मुद्रा, अभय मुद्रा, वरद मुद्रा, धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा, ठीक, ध्यान, अभय, वरद, धर्म चक्र परिवर्तन। और इसके साथ ही मैं अगर मैं बात करूं तो भूमि स्पर्श मुद्रा कौन सी है? भूमि स्पर्श मुद्रा, भूमि स्पर्श मुद्रा, ठीक। इन पांच मुद्राओं के तहत गंधार मूर्ति कला में भगवान बुद्ध को बनाने की कोशिश की गई है, ठीक है। सो उम्मीद करता हूं कि इतनी चीजें आपको समझ में आई होंगी, ठीक। गंधार मूर्ति कला की मैं अगर बात करूं तो ये चीजें हैं, इन चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो चीज़ें आसानी से आप टैकल कर लेंगे। देखिए ये क्वेश्चन अगर आप सिविल के लिए देख रहे हैं तो भी इंपॉर्टेंट है, अगर वनडे के लिए देख रहे हैं तो भी इंपॉर्टेंट है। और सबसे बड़ी बात है कि अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो जैसे बैंकों के लिए आरबीआई ने मैंडेटरी कर रखा है नो your customer यानी केवाईसी, उसी लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपको केवाईसी मैंडेटरी करना है। मतलब ये मेरा खुद का एक शॉर्टकट है, केवाईसी नो your country. अगर मैं एक बार लिखना चाहूँ यहाँ पे नो your country, ठीक। पढ़ाई का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ आप नौकरी के लिए पढ़ें, ज़रूरी है कि पढ़ाई के साथ साथ आप देश दुनिया को भी जानें। और एक अच्छी बात है कि आप भारत को भी बेहतर तरीके से समझें, हमारी कला संस्कृति सभ्यता क्या है, आप उन्हें भी जानने समझने की पूरी कोशिश करें, ठीक है। सो ये मेरा उद्देश्य होना चाहिए कि हम अपने देश को भी जानें। सो हमने इसको कहा है केवाईसी, मतलब बैंकों के लिए है नो your customer और आपके लिए है नो your country. आप अपने देश को जानें, अपने देश की सांस्कृतिक धार्मिक कला को जानें, स्थापत्य कला को जानें, मूर्ति कला को जानें, संगीत एवं नृत्य कला को जानें। सो ये सारी चीज़ें थी। मैं बात करूं तो गंधार मूर्ति कला की, ठीक है। इसमें एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, मैं इधर लिख देता हूं। अगर आप गंधार मूर्ति कला की बात करेंगे तो गंधार मूर्ति कला में ही गंधार में या कुषाण काल या पहली तथा दूसरी एसी के तहत इसका विकास किया गया है, ठीक है। ये प्राचीनतम है, सबसे पहले गंधार मूर्ति कला का विकास किया गया। तो जो आपका ऑप्शन है पहला, हम देखते हैं पहला ऑप्शन है। इसके साथ ही में अगर मैं आपको एक इमेज दिखाना चाहूंगा कुछ इस तरीके से, उम्मीद करता हूं कि ये आपको स्पष्ट दिख रहा होगा। आप देख रहे हैं कि भगवान बुद्ध को बिल्कुल क्लीन शेप में दिखाया गया है, यूनानी देवता के समान टोंग और चोला भी पहनाया गया है और इन्हें खड़ी मुद्रा में बनाया गया तथा बहुत ज़्यादा आभा मंडल का उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, सो ये है, अगर मैं बात करूं तो ये जो मूर्ति है ये गंधार मूर्ति कला के तहत विकसित किया गया है। हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, मथुरा मूर्ति कला का संबंध है या लाल बलुआ पत्थर का उपयोग किया गया है। धार्मिक विषय काफी विविधतापूर्ण है जिसमें बौद्ध, जैन तथा हिंदू धर्म को स्थान प्रदान किया गया है। विषय धार्मिक व गैर धार्मिक दोनों है। दैवीय आभा मंडल के साथ महायानी परंपरा के तहत विकसित किया गया है। ठीक है, अगर मैं मथुरा मूर्ति कला की बात करूं तो मथुरा मूर्ति कला के तहत सबसे पहला ऑप्शन सही है। मथुरा मूर्ति कला में भी लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है। एक सबसे बड़ी बात है कि जहां गंधार कला में केवल धार्मिक वस्तुओं या धार्मिक परंपरा के तहत विकसित किया गया, तो मथुरा कला में धार्मिक एवं गैर धार्मिक दोनों किया गया है और यहाँ पे काफी विविधतापूर्ण है। अगर मैं बात करूं गैर धार्मिक में, तो धार्मिक में जहां आप देखेंगे धार्मिक और गैर धार्मिक, अगर मैं धार्मिक की बात करूं तो धार्मिक में हिंदू, जैन तथा बौद्ध तीनों को स्थान प्रदान किया गया। अगर मैं हिंदू धर्म की बात करूं, तो हिंदू में शिव, पार्वती, कार्तिकेय, गणेश और दुर्गा, माता दुर्गा और माता दुर्गा को स्थान दिया गया है। अगर मैं जैन की बात करूं तो पार्श्वनाथ और ऋषभदेव और महावीर स्वामी को स्थान दिया गया है। अगर मैं बौद्ध धर्म की बात करूं तो बुद्ध के साथ साथ बोधिसत्व की भी मूर्तियों का उल्लेख किया गया है या इनका भी निर्माण किया गया है। अगर मैं गैर धार्मिक की बात करूं तो गैर धार्मिक में पशु पक्षी, हरिति कुबेर और यक्ष यक्ष यक्षिणी का भी निर्माण किया गया है। अगर आपने इसको पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा है तो उम्मीद करता हूं कि चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी। ठीक है, सो आपका दूसरा ऑप्शन भी सही है, धार्मिक में और गैर धार्मिक भी मैंने आपको बता दिया, ये भी सही है। और यहाँ दैवीय आभा मंडल के साथ महायानी परंपरा तो है ही, प्लस इसके साथ ही साथ में जो मथुरा मूर्ति कला है, मथुरा मूर्ति कला में महात्मा बुद्ध को लोकल स्तर पर या स्थानीय या देसी लैंग्वेज में मैं कहूँ तो स्थानीय स्तर पर या अपनी स्थानीय लोकल लेवल पे भगवान बुद्ध को मूर्ति के रूप में ढालने की कोशिश की गई है। ठीक है, अगर वहीं मैं गंधार की बात करूँ तो गंधार में जहाँ यूनानी अपोलो देवता के संकल्पना के तहत विकसित किया गया है, वहीं भारत में जब मथुरा कला का विकास हुआ तो मथुरा कला में महात्मा बुद्ध को स्वदेशी स्तर पर विकसित किया गया है। अगर मैं मथुरा मूर्ति कला की बात करूँ, अगर मैं बात करूँ भारत की, अगर मैप के तौर पे ये वाला हिस्सा, अगर इस हिस्से की मैं बात करूं, अगर आपने देखा होगा मैंने बात किया, ये हिस्सा आपका गंधार है और ये वाला हिस्सा आपका पूरा अवध वाला हिस्सा, ये आपका मथुरा क्षेत्र में माना जाता है। ठीक है, अगर मैं यहीं पे मथुरा कला की और बात करूं, अगर मैं मथुरा कला की और बात करूं तो यहाँ भी लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया, विविधता काफ़ी ज़्यादा है। इसी के साथ ही मैं अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देवी देवताओं की भी प्रतिमा का निर्माण किया गया है। एक चीज़ मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि जब भी कोई चीज़ का निर्माण अपने स्टार्टिंग समय में होता है तो वह अचानक बृहद स्तर पर नहीं पहुंचती, वह विकास धीरे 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 फिर जाके वो अपने वर्तमान स्वरूप को धारण करती है। उसी तरीके से चाहे मूर्ति कला हो या लास्ट क्लास में आपने मंदिर स्थापत्य कला में भी देखा कि अचानक मंदिर का जो आज वर्तमान स्वरूप हम देखते हैं ऐसा स्वरूप नहीं रहा है। मंदिरें धीरे धीरे निर्मित हुई हैं, चरण दर चरण उनमें वृद्धि हुआ है, विकास हुआ है, फिर वर्तमान स्वरूप हमें देखने को मिलता है। यही चीज़ मूर्ति कला में भी है। मथुरा, अगर मैं गंधार मूर्ति कला की बात करूं तो जहां महात्मा बुद्ध को पहली बार मूर्ति के स्वरूप में ढाला गया है, वहीं मथुरा मूर्ति कला में महात्मा बुद्ध की सबसे ज्यादा मूर्तियों का निर्माण किया गया है। सो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। इसके साथ ही मैं अगर मैं इमेज की बात करूं तो ये इमेज आप देखिए, ठीक। अगर मैं बात करूं इससे पहले गंधार मूर्ति कला, तो वहां पे भी आपने भगवान बुद्ध को देखा, एक नॉर्मल देवता के बाद ही बनाया गया था। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे स्थानीय चीज़ों का भी उल्लेख किया गया है। आप देखेंगे पत्ती है, बगल में भी सहायक देवता है, अगर नीचे आप देखेंगे तो पशु पक्षियों बाघों का भी चित्रांकन किया गया है और महात्मा बुद्ध को एक शिलालेख पे बैठे हुए इनका निर्माण किया गया है। अगर इस इमेज की मैं बात करूं तो उम्मीद करता हूं कि आपको दिख रहा होगा, ये इमेज मथुरा मूर्ति कला में कुषाण काल की है। ऐसा माना जाता है कि ये कनिष्क की एक प्रतिमा है, सर्वविहीन ये एक कनिष्क की प्रतिमा है जो मथुरा मूर्ति कला के तहत विकसित किया गया है। ठीक, सो इससे यह भी उल्लेख होता है कि मथुरा मूर्ति कला में स्थानीय देवी देवताओं के साथ साथ में राजा महाराजाओं को भी पर्याप्त स्थान प्रदान किया गया है। हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, अमरावती कला के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह क्षेत्र कृष्णा घाटी में निर्मित है तथा यहाँ लाल बलुआ पत्थर के स्थान पे संगमरमर पर जोर दिया गया है। दूसरा स्थान है कि यहाँ केवल धार्मिक विषयों को ही महत्व दिया गया है। तीसरा ऑप्शन है कि अमरावती कला के तहत केवल बुद्ध एवं बोधिसत्व को स्थान प्रदान किया गया है। और चौथा ऑप्शन है कि धर्मनिरपेक्ष प्रतिमाओं प्रतिमा, धर्मनिरपेक्ष प्रतिमाओं पर बल दिया गया है। ठीक है, अगर मैं अमरावती की बात करूं, आप कुछ ऐसे समझिए, ठीक, ये वाला हिस्सा मैं बार बार इसलिए बना रहा हूं ताकि आपको याद रहे, गंधार, मथुरा, और ये वाला हिस्सा अमरावती। ठीक है, कृष्णा घाटी के क्षेत्रों में अमरावती का विकास हुआ। देखिए, अगर आप सिविल की तैयारी कर रहे हैं ना, तो यकीन मानिए कि ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि कभी कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि गंधार एवं मथुरा मूर्ति कला में बेसिक अंतर क्या है तथा इनमें अंतर स्पष्ट करते हुए इन दोनों की वर्तमान समय में प्रासंगिकताओं पर वर्णन करें। एक सीधा सा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। या मैं स्थापत्य कला की बात करूं तो स्थापत्य कला में भी पूछ लिया जाता है कि स्थापत्य कला का वर्णन करते हुए नागर एवं द्रविड़ मूर्ति शैलियों में बेसिक अंतर को स्पष्ट करते हुए इनकी वर्तमान समय में प्रासंगिकता पर टिप्पणी करें। ठीक है, सो जो इस तरीके से का प्रश्न है, अगर आप देखेंगे ना, अगर आप अपना क्वेश्चन लिखें, मान लीजिए आप जैसे मान लीजिए ये आपने लिखा, जितनी चीज़ें मैंने आपको बताया उतना लिखने के बाद में अगर आपने ये इमेज चस्पा कर दिया ना, तो यकीन मानिए कि एग्जामिनर में काफ़ी फर्क पड़ता है। वो उतना पढ़ने की अपेक्षा समझ में आ जाएगा, अच्छा ये वाला गंधार क्षेत्र है, ये वाला मथुरा क्षेत्र है और ये वाला अमरावती क्षेत्र है, तो चीज़ें समझ में एग्जामिनर को भी आ जाती हैं। तो इससे आपका जो आंसर फॉर्मेटिंग स्किल है वो भी बेहतर होता है। इसीलिए मैं प्रॉपर डायग्राम भी बना रहा हूँ। अगर मैं इमेज आपको पहले से लगा दिखा सकता हूँ तो मैं मैप भी आपको दिखा सकता हूँ, लेकिन मेरा उद्देश्य ये भी है कि आप अगर देख रहे हैं तो आप इमेज भी सीख लें। ठीक है, सो ये वाला जो हिस्सा है ये अमरावती है। अगर मैं बात करूं कि घाटी की, तो ये कृष्णा घाटी है। कृष्णा घाटी में अमरावती कला का विकास किया गया है। इसके साथ ही मैं बात करूं कि लाल बलुआ पत्थर के स्थान पर संगमरमर का जोड़ दिया गया, बिल्कुल सही है। अगर आपने मंदिर स्थापत्य कला लास्ट आपने पहला सेशन देखा होगा तो आपने देखा कि नागर शैली और द्रविड़ शैली, इन दोनों सॉरी, अगर आपने देखा होगा स्तूप में सांची का स्तूप और भड़हुत का स्तूप, तो इन दोनों के स्तूप में लाल बलुआ पत्थर का तो इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अगर सांची भड़हुत के बाद में अगर आप अमरावती पे आते हैं तो वहां पे आप देखेंगे कि जहां पे लाल बलुआ पत्थर है वहां संगमरमर का प्रयोग किया गया। क्योंकि जब भी कोई चीज़ें अपने टॉप लेवल पे पहुंचती हैं तो उनमें बहुत सारी चीज़ें नई इंट्रोड्यूस की जाती हैं, जिसके तहत यहाँ भी वही चीज़ आपको देखने को मिला। सो यहाँ भी लाल बलुआ के स्थान में संगमरमर का प्रयोग किया गया है। इसके साथ ही अगर मैं नेक्स्ट ऑप्शन की बात करूं, पहला ऑप्शन आपका सही है, यहाँ धार्मिक विषयों को ही महत्व दिया गया है, एग्जैक्टली सही है। अगर मैं बात करूं अगर मैं बात करूं अमरावती कला की, तो अमरावती में भी सिर्फ धार्मिक विषयों को मान्यता दी गई है और यहाँ पे धार्मिक में केवल बौद्ध एवं बौद्ध सत्व को दिया गया है। किसको? बौद्ध और बोधिसत्व को स्थान दिया गया है, ठीक। और एक सबसे बड़ी बात है कि अमरावती में धार्मिक मूर्तियों के स्थान पर गैर धार्मिक मूर्तियों पर ज्यादा बल दिया गया है, ठीक है। ये चीजें आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये कभी-कभी आपसे स्टेटमेंट वाइज पूछता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे फॉर्मेट किया है, ठीक है। सो इन चीजों को आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि अमरावती कला के तहत केवल बुद्ध एवं बोधिसत्व को स्थान प्रदान किया गया है, ये भी आपका ऑप्शन सही है। अगर मैं केवल धार्मिक विषयों को महत्व दिया गया, ठीक है, सॉरी धार्मिक विषयों में अगर मैं महत्व की बात करूं तो धार्मिक विषयों में के साथ साथ में गैर धार्मिक को भी ज्यादा महत्व दिया गया है और धर्म के साथ साथ में धर्मनिरपेक्ष को भी प्रॉपर महत्व दिया गया है। सो सारे ऑप्शन आपके सही हैं, जिसका ऑप्शन है डी। सो अगर मैं अमरावती की बात करूं तो सिंपल टर्म में मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जो अमरावती का विकास हुआ है कृष्णा घाटी में हुआ, यहाँ लाल बलुआ पत्थर के स्थान पर संगमरमर पर ज़्यादा प्रयोग किया गया है। इसके साथ में यहाँ पर केवल धार्मिक वस्तु धार्मिक परंपरा के तहत ही विकसित किया गया है, यहाँ पे धार्मिक के तहत ही विकसित किया गया है और साथ ही साथ में धर्म निरपेक्ष प्रतिमाओं पे बहुत ज़्यादा बल दिया गया है, यहाँ पे धार्मिक प्रतिमाओं पे उतना ज़्यादा बल नहीं दिया गया है। अगर मैं एक इमेज की बात करूँ तो आप अगर इमेज देखेंगे तो ये उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपको क्लियर दिख रही होंगी, मैं तो साइड में कर रहा हूँ। अगर आप देखेंगे तो यहाँ धार्मिक के साथ साथ में जो वर्तमान समय में लोक कला है वहाँ की, या वहाँ के ट्रेडिशनल रहे हैं, या वहाँ की और भी बहुत सारी चीज़ें रही हैं लोकल स्तर पर, उन्हें चित्रों के माध्यम से दिखाने की कोशिश की गई है। और ये लाल बलुआ पत्थर के स्थान पर, लाल बलुआ पत्थर के स्थान पर संगमरमर का प्रयोग किया गया है। अगर आप देखेंगे तो ये व्हाइट कलर में आपको दिख रहा है, ये संगमरमर में निर्मित है। अगर मैं नेक्स्ट की बात करूं महात्मा बुद्ध की, तो अब महात्मा बुद्ध की भी प्रतिमा अगर आप देखेंगे तो देखेंगे कि बुद्ध के साथ में अन्य को भी प्रॉपर सफिशियंट मात्रा में महत्व दिया गया है, ठीक है। सो ये था आपका अमरावती कला। उम्मीद करता हूँ कि गंधार, मथुरा, अमरावती तीनों के तहत क्लासेस आपको समझ में आई होंगी। ये आपका art and culture का सेकंड सेशन था। फर्स्ट सेशन में ऑलरेडी आपने मंदिर स्थापत्य कला को देखा है। ये आपका रहा मूर्ति कला। जो हम नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे वो संगीत एवं नृत्य कला पे बात करेंगे, और हो सकता है कि शायद इसके साथ ही साथ में मैं आपसे चित्रकला पे भी बात करूं, क्योंकि मुझे लगता है कि चित्रकला कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो बनी ठनी हो, चाहे वो शीतल वासन हो, या हो सकता है कि कोई गुफा चित्रकला हो या अजंता की चित्रकला हो। इसके साथ ही में हो सकता है कि आपसे और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाए, भीमबेटका को ले लिया जाए, उसके साथ में भी आपको एलिफेंटा की गुफाओं को ले लीजिए, वहाँ भी बहुत ज़्यादा चित्रकला किया गया है। तो जो ये सारी चित्रकलाएं हैं ये आपको जानना भी चाहिए। और जैसे मैंने कहा नो your country, तो इसलिए केवाईसी के तौर पे भी ज़रूरी है कि आप अपने देश को जानें, संस्कृति सभ्यता को जानें। इसलिए ज़रूरी है कि आप इन क्लासेस को देखें। हाँ, ना भी देखें तो भी डजेंट मैटर, आप कहीं अलग से भी इनको समझने जानने की पूरी कोशिश करिए, ठीक है। सो यहाँ तक इन चीज़ों को हमने देखा है। नेक्स्ट सेशन में हम मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।